Hellow friends, 1000 square feet पे ये बनाया जाने वाला प्लान है, जो कि 25 इंटू फोर्टी फीट पे इस प्लान को बनाया है। ये 1000 स्क्वायर फीट पे है फ्रेंड्स। तो देखिए यहाँ पे हमने बेडरूम, तीन बेडरूम इसमें हमने रखी है। 3 बेडरूम के साथ ही इस प्लान को बनाया जा रहा है, जो कि पहले तो स्टार्ट करते हैं गेट। गेट ये एंट्री गेट रखी गई है फ्रेंड्स। इसकी साइज़ आप 4 फीट 5 फीट यहाँ पे आप रख सकते हैं। स्टेयर्स यहाँ से अप रखी गई है। यहाँ पे एंट्री, एंट्री ये गेट यहाँ पे, जो कि हमने साइज़ भी बता दिया। ये 3 फीट का हमने एंड स्टेयर्स रखी है। ये 3 फीट पे इस टाइप से यहाँ पे काफ़ी अच्छा सा स्टेयर्स चढ़ जाएगा फ्रेंड्स। ये टोटल 9 फीट 6 इंच रखी गई है दिस साइड। और दिस साइड साइज़ की बात करें तो ये टेन फोर्टीन फीट 5 इंच रखी गई है इस टाइप से साइज़ फ्रेंड्स। ये ओपन आप छोड़ सकते हैं या क्लोज भी कर सकते हैं। डाइनिंग, डाइनिंग हॉल जो कि इसकी साइज़ की बात करें तो ये 13 फीट 9 इंच और दिस साइड 14 फीट 5 इंच। यहाँ पे बेडरूम जो कि 10 feet 0 inch, this side 12 feet. इस टाइप से ये हमने साइज़ रखी है। यहाँ पे भी बेडरूम जो कि 10 फीट 0 इंच और 12 फीट ये हमने रखी है। 3 फीट 6 इंच की डोर, 3 फीट 6 इंच और 3 फीट 6 इंच की डोर। यहाँ पे बेसिन रखे हैं फ्रेंड्स। और यहाँ पे टॉयलेट बाथ जो कि कॉमन टॉयलेट बाथ, ये 10 फीट दिस साइड और दिस साइड 4 फीट इस टाइप से ये हमने रखी है। यहाँ पे फ्रेंड्स 9 फीट 4 इंच और दिस साइड 14 फीट पे ये हमने बेडरूम रखी है, जो कि काफ़ी अच्छा साइज़ है। और 5 इंच की सभी वॉल रखी है, इसमें सभी वॉल 5 इंच की है फ्रेंड्स। किचन एंट्री के साथ हमने किचन रखी है फ्रेंड्स, जो कि इसकी size 9 feet 4 inch this side और दिस साइड 9 फीट 6 इंच पे ये हमने काफ़ी अच्छा सा किचन रखी है। ये ओपन या डोर प्रोवाइड कर सकते हैं। इसकी साइज़ की बात करें तो ये 4 फीट रखी गई है दिस साइड ये गई है। और इसमें कॉलम्स फर्स्ट Second, third, fourth, five, six, seven, ऐसी फ्रेंड्स एट, नाइन और टेन, सेवन अंदर की ओर लीजिएगा फ्रेंड्स सामने, ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन और ये फिफ्टीन कॉलम हमने टोटल रखी है friends. Column size ten inch into twelve inch का रखे और इसमें छः सरिया टी ट्वेल्व एम एम का प्रोवाइड करके बनाए। बिल्डिंग कॉस्ट, बिल्डिंग कॉस्ट इसमें फ्रेंड्स पड़ जाएगी जो कि फिफ्टीन टू सिक्सटीन लाख तक में ये काफ़ी अच्छा सा ये प्लान बना सकते हैं। अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।